Sadhguru Namaskaram. How to conduct oneself when, uh, you know, when you have a very exploitative spouse, you know,
आप उनको संभालने की बात कर रही हैं या खुद को?
myself,
नहीं, दरअसल आप जानना चाहती हैं कि उसे कैसे ठीक करना है।
no Sadhguru.
तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, मैं खास तौर पर आपसे कह रहा हूँ। कृपया बैठ जाइए।
It's very important that
ये बहुत ज़रूरी है कि हम जीवन के साथ ईमानदार हों। आप अपने पति को ठीक करना चाहती हैं, लेकिन चूँकि आप मेरे सामने बैठी हैं, आप कह रही हैं कि सद्गुरु मैं खुद को कैसे संभालूं ताकि इस शोषण को झेल सकूँ, जो सच नहीं है। आप जानना चाहती हैं कि उस आदमी को कैसे ठीक करें, हाँ या नहीं? सभी महिलाएँ बताइए। अगर आपको लगता है कि हम नहीं जानते कि वो क्या हैं, हम आपके पति की बात नहीं कर रहे, मुझे नहीं पता कि वो क्या हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि वो शोषण करते हैं तो जाहिर है कि आप उसे ठीक करना चाहती हैं, है ना?
if you perceive yourself,
अगर आप खुद को परेशानी पैदा करने वाली पत्नी मानती हैं, तब हो सकता है कि आपके मन में खुद को ठीक करने का ख्याल आए। जब आप किसी दूसरे को शोषक के रूप में देखती हैं तो इरादा उसे ठीक करने का होता है, है ना? लेकिन हम उस बारे में ईमानदार नहीं होना चाहते, क्योंकि हमारी संस्कृति, संस्कृति आपको बताती है अपने पति को ठीक करना अच्छी चीज नहीं है, खुद को ठीक कीजिए। तो अगर आपको सर दर्द है, आप पैर की सर्जरी करा लीजिए, तब पैर में सिर से भी ज्यादा दर्द होने लगेगा।
kind of
यह भी एक उपाय है, कम से कम आपका ध्यान बढ़ गया। तो यही समय है, अगर हमें जीवन की परवाह है तो समय आ गया है कि हम सौ फीसदी ईमानदार बने, कम से कम खुद के साथ। शायद दुनिया में पता नहीं कि आपका पेशा क्या है, आपके हालात क्या हैं, हम नहीं जानते कि आप कितने ईमानदार हो सकते हैं, मैं उसमें दखल नहीं दूँगा, लेकिन कम से कम आपको खुद के साथ तो सौ फीसदी ईमानदार होना चाहिए।
you must be hundred percent straight.
ये बहुत जरूरी है,
Otherwise,
वरना न तो आप और न ही आपके जीवन के हालात कभी ठीक होंगे। सिर्फ शिकायतों के साथ जीवन चलता रहेगा। कई लोगों के लिए पूरा जीवन ही एक शिकायत बन जाता है, क्योंकि वो इस पर ध्यान नहीं देना चाहते, वो बस इसके इधर-उधर घूमना चाहते हैं।
so
तो हमें पति को ठीक करने का प्रोग्राम चलाना चाहिए।
हमने बहुत से पतियों को ठीक किया है, क्योंकि वो ध्यान करने लगे और अचानक उनका शोषण करने वाला स्वभाव चला गया, क्योंकि अब वो किसी दूसरी चीज़ में व्यस्त हैं। अभी मैं यहाँ निजी परिस्थिति में नहीं जाना चाहता, लेकिन आपको अपने अंदर और अपने परिवार के अंदर ध्यान का गुण लाना चाहिए। ये एक ऐसी चीज़ है जिसका निवेश हमें अभी जीवन में करना होगा। अगर आप अपने पति को ठीक नहीं कर पाती
At least,
तो कम से कम आपकी इच्छा होनी चाहिए कि पतियों की अगली पीढ़ी शोषक ना हो। अगर आप ऐसा चाहती हैं तो आपको यह पक्का करना होगा कि आपका जो छोटा सा बेटा है, आप उसे थोड़ा ध्यान सिखाकर ठीक रखें। हाँ?
yes,
ध्यान उसे किसी खास चीज़ के प्रति ठीक करने के बारे में नहीं है। बस इतना है कि ध्यानशीलता का मतलब है कि आप इस तरह के बन जाते हैं कि आप समस्या की जड़ नहीं रह जाते। आप जहाँ भी हैं, आप एक समाधान है, एक समस्या नहीं। अगर आप एक समाधान बन गए तो हर कोई आपकी मौजूदगी चाहेगा, है ना? चाहे वो आपका ऑफ़िस हो, परिवार हो, सड़क हो या जहाँ भी हो, जो कोई भी समाधान जैसा लगता है, उस इंसान को हर कोई चाहता है, आया नहीं? अगर आप एक समस्या हैं तो आप उनमें से हैं जो समस्याओं के बारे में शिकायत करता रहता है तो कोई भी आपकी शक्ल नहीं देखना चाहता, आपको पता होना चाहिए। लेकिन अगर आप एक समाधान हैं तो हर कोई आपको हर जगह चाहता है, आपके पति भी। अगर आप उनके जीवन में एक समाधान है तो वो हमेशा आपकी मौजूदगी चाहेंगे। हाँ? तो ये बहुत ज़रूरी है, सिर्फ़ आपके लिए ही नहीं, हर किसी के लिए महत्वपूर्ण है कि हम ये समझें। हमें समझना होगा कि अगर हम जीवन के इस अंश को जीवन का खुशहाल अंश बना लेते हैं, यही बुनियादी चीज़ है। अगर आप ऐसा करेंगे, फिर उसके बाद आप तय कीजिए कि आपको शादी करनी है, नहीं करनी है, बच्चे चाहिए, बच्चे नहीं चाहिए, ये सब चीज़ें आप बाद में तय कीजिए। जब ये दुखी है तो इसे आगे बढ़ाने का आपको कोई हक नहीं है। है कि नहीं? मेरी अपने पति के साथ नहीं बनती, मेरी अपनी पत्नी के साथ नहीं बनती, पहले ही ढेरों बच्चे पैदा हो रहे हैं, क्यों? अगर आपकी बनती नहीं तो ये कैसे हो रहा है?
because
क्योंकि हमने अचेतन होकर जीना चुना है।
मैं नहीं कह रहा कि ऐसे रहिए या वैसे, आप चाहे जो भी करें, आप उसका चुनाव सचेतन होकर करें, बस। ये पूरी तरह से जानते हुए कि इसका क्या नतीजा होगा। हाँ? इतनी ज़िम्मेदारी तो हर किसी को लेनी ही चाहिए, है ना? अगर आप ये चीज़ जीवन में नहीं लाते तो आप पूरा जीवन शिकायत ही करते रहेंगे। मैं आपको ये नहीं बताऊँगा कि अपने विवाहित जीवन को कैसे संभालें। आप अपने जीवन में इतना तो लाइए।
Before marriage,
शादी से पहले, नहीं सदगुरु, मैं नहीं चाहती थी, लेकिन मेरे माता पिता ने शादी करा दी। शादी के बाद मैं इस विवाहित जीवन में नहीं रहना चाहती, लेकिन मेरे बच्चे हैं। बच्चों के बड़े हो जाने के बाद, लेकिन मुझे अपने नाती पोतों के आने का इंतज़ार करना होगा। देखिए, आपने खुद को इस तरह का बना लिया है
that
कि आप एक अचेतन प्रक्रिया का नतीजा हैं। आप एक सचेतन प्रक्रिया का नतीजा नहीं हैं। जब आप एक अचेतन प्रक्रिया का नतीजा हैं तो आपका जीवन एक दुखद संयोग ही होगा। हाँ?
it's time,
समय आ गया है कि हर इंसान कम से कम इसे बदलने की ज़िम्मेदारी तो ले, तब हम बड़ी चीज़ों की बात कर सकते हैं। अपनी चेतना के शिखर तक पहुँचना, मुक्ति, मोक्ष, इन शब्दों को बस यूँ ही मत कहिए।
cheaply.
इन शब्दों का प्रयोग न करें, पहले बुनियादी चीज़ को ठीक कीजिए। बुनियादी चीज़ बस यही है, आप अभी जो भी हैं, ये आपका ही बनाया हुआ है। या तो आपके पास इसे बदलने का साहस होना चाहिए, या फिर आपको इसमें रहना सीखना होगा। हाँ? हाँ या नहीं? आपके पास या तो इसे बदलने की हिम्मत होनी चाहिए, या आपको इसमें रहना सीखना होगा। इनमें से एक चीज़ करनी होगी। जीवन भर यूँ ही शिकायत करते रहना किसी काम का नहीं है। हमें बस इतना समझना चाहिए कि अगर हम किसी खास अवस्था में हैं तो हर चीज़ हमारे खिलाफ लगती है। आप इसे ठीक कीजिए, उसके बाद आप तय कीजिए कि जीवन कैसा होना चाहिए। यहाँ रहने का एक नतीजा है, बाहर निकलने का दूसरा नतीजा है, हर चीज़ का एक नतीजा होता है। लेकिन कम से कम इसे एक सचेतन नतीजा होने दें, एक असहाय और अचेतन अवस्था में होने के बजाय।